हेलो दोस्तों मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ ट्रेडिंग लैब चैनल पर दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे टूल की जो आपको ट्रेंड आइडेंटिफाई करना बहुत असान कर देता है आपको उसकी सेटिंग्स में भी जादा छेड़ चार नहीं करनी पड़ती क्योंकि देखे इस टूल के अंदर डीफॉल्ट सेटिंग्स पर ही बहुत बढ़िया काम होता है और यह जो टूल है यह ट्रेंड के साथ अपने आपको ढाल लेता है और इस टूल के बारे में हम सारा क्या ही जोसकी स्क्राइबना इसके से हम की स्इकी स्क्वियाति अटिम나mee का देखने चार उसको समस्श्दोपे इस बहुत हम में रिचव खरkeная나े करतत यह यह फैसार्टाशन वेस्फषॉल्यश कि कर दिखने आपको इस गा वेस्के बास म्हुत हुताशन रिलायबल निक् results भी दिखाएंगे दोस्तों तो दोस्तो, इस tool का नाम है मैं गिले डैनेमिक अगर मैं गिले डैनेमिक आपने सुना है पहले से जो अलग वाकिफ हैं, तो मैं गिले डैनेमिक दोस्तों, एक बहुत ही रिलाइबल अधिकेटर है, बहाँ customization और यह McKinley Dynamic आपका जो Moving Averages का काम है यह बहुत असान कर देता है अगर आपने कभी भी Moving Averages यूज की हों, कभी भी आप चार्ट पे गए हों और चार्ट पे आपने कभी Moving Averages Plot की हों आपको यह परिशानी जरूर आई होगी कि आप कौन सी Moving Averages यूज करें दोस्तों क्योंकि आप जब भी Studies में जाते हैं और Moving Averages टाइप करते हैं तो आपके सामने एक Period आपको Moving Averages का Specify करना होता है कोई कहता है 20 Period की Moving Averages यूज कीजिए कोई कहता है 50 Period की Moving Averages यूज कीजिए और इतने सारे Period होते हैं कि आपको identify करना बहुत मुश्किल हो जाता है कि कौन सी Moving Averages का Period कौन से वाली Market में अपलाए होगा जब Market बहुत ज़्यादा Trending है तब कौन सी Moving Averages यूज करनी है जब Market बहुत ज़्यादा Sideways है तब आपको कौन सी Moving Averages करनी है तो अगर ये आपको Problem आई है तो ये Indicator आपके सारी Problems का Solution निकाल देगा दोस्तों तो ये दोस्तों McGinley Dynamic Indicator है और McGinley कौन थे? John R. McGinley जो एक Certified Market Technician थे थोड़ी सी में Background आपको दे देता हूँ और इन्होंने Journal of Technical Analysis जो Journals Publish होते है रिसर्च के उसमें जो है इन्होंने इसके और इन्होंने देखा कि Moving Average में बहुत ज़्यादा issues है क्योंकि क्या होता है कि देखे आप जब भी Moving Average कोई भी Plot करते हैं माल लीजे आपने 20 Period की Moving Average Plot कर ली ठीक है और 20 Period की Moving Average Plot की तो ये देखे Moving Average क्या करती है ये कि यह moving average का कोई भी point है तो यह क्या करता है 20 पिछले 20 period के closing जो prices है उनका जो है directly आपकी average निकाल के ले आता है तो यह हर देखिए यह नहीं देखता कि इस समय trend क्या चल रहा है यह सारे points को equal weightage देता है तो यह market के according adjust नहीं कर पाता जब भी market बहुत ज़्यादा strongly trending होती है यह market बहुत ज़्यादा strongly down trending होती है तो बहुत ज़्यादा आपको जो है न यह market के according adjustment नहीं दिखा पाता देखिए इसके अगर आप यह देखें edit करके अगर simple को आप exponential कर दे तो आप देखेंगे कि exponential moving average थोड़ा सा ज़्यादा responsive हो जाती है क्यों क्योंकि देखें exponential moving average जो शुरू के prices होते हैं उनको ज़्यादा वेटेज देती है तो simple के मामले में exponential moving average थोड़ी सी better रहती है लेकिन मेगिनले जो आपका indicator है यह आपका और भी और भी simplify कर देता है दोस्तों तो यहां पर मेगिनले जॉन आर मेगिनले ने देखा कि यह एक बहुत बड़ा issue है कि 10 period की moving average लगाएं या 20 period की लगाएं कौन से वाली moving average better काम करती है कभी होता है कि कोई किसी stock पे कोई particular moving average सही काम कर रही है किसी stock पे कोई दूसरी particular moving average काम कर रही है तो क्यों ना एक ऐसा tool बना दिया जाए जो अपने आप market की condition के according adjust कर ले आपको वो adjustments ना करनी पड़े trend को देखके कि कौन सी moving averages पे सही काम कर रही है तो मेगिनले ने दोस्तों यह formula बनाया background में बहुत theory में बहुत जो है बहुत ऊपर ही तोर पर कवर कर रहा हूं यह formula आपको याद करने की जूरत नहीं आप इस formula को देख सकते हैं बसकि मेगिनले एक formula बनाया और उन्होंने closing जो prices होते हैं पिछले 14 period जो उन्होंने default रखा जो default setting रखते हैं हम और यहां पर उन्होंने इस formula को basic बना के और यहां पर उन्होंने moving average को use कि इसको और soft करने के लिए तो यहां पर उन्होंने इसको use कि और उन्होंने पहले बताया कि जो simple और exponential moving average होती है उसमें क्या difference होता है मेगिनले जो आपका इंडिकेटर वो बना रहे हैं उसमें क्या difference है क्योंकि simple moving average आपकी 10 period 20 period इस पे equal weightage देती चलती है exponential moving average कहीं ना कहीं आपका यह काम असान कर देती है तो उन्होंने यही चीज अपने इसी चीज को जो base बनाया और इस चीज को solution निकालने के लिए यह मैगिनले जो इंडिकेटर है इसको बनाया तो यहां पे दोस्तो मैगिनले जो आप इंडिकेटर अगर आपको लगाना है तो यहां पे दोस्तो यहां पे जिरोधा में अगर आप जाएंगे तो जिरोधा में डारेक्ली आप यह नहीं लगा सकते आपको माई प्रोफाइल में जाना पड़ेगा और माई प्रोफाइल में चार्ट टाइप जो है दोस्तों यहाँ पे चार्ट आइक्यू के डिफॉल्ट चार्ट आ रहे होते हैं तो आपको ट्रेडिंग व्यू के चार्ट जो हैं सेलेक्ट करने पड तो यहां पर दोबारह चार्ट कोई भी पॉप अप करेंगे तो आपके पास ट्रेडिंग व्यूओ के डेखिए चार्ट्स चेंज़ो के आगे हैं इसको आप वापस पॉप अपर कर लेंगे रिफ्रेश करके तो आपके पास यह यह आपके लिए बीचार्ट्स आने लग आपको आप देख पाएंगे यह मैंने 14 पीरेड का लगाया है और इसमें अगर आप देखे मैं इसका styling थोड़ी change कर देता हूं इसका color जो है red कर देता हूं और इसको जो है थोड़ा dark कर देते हैं और okay कर देते हैं तो आप देखेंगे यह red line मैगिनले dynamic है और जब भी देखेंगे यहां आप देख पाएंगे जब भी downtrend आता है तो यह downtrend में बहुत ज्यादा तेजी से react करता है prices के साथ और यह prices के साथ react करके आपको पहले ही बता देता है इसमें की downtrend आ गया है तो आप volatility में stop doubt ना हो जाए stop loss आपका hit ना हो जाए तो इसलिए आपको volatility से दूर करने के लिए यह uptrend में slowly react करता है और downtrend में तेजी से react करता है दोस्तों तो यहां पे दोस्तों अगर आप moving average लगांगे मैं आपको moving average भी लगा कर दिखा देता हूं अगर आप यहां पर moving average लगांगे और moving average यहां पर by default आप देखेंगे यहां पर मैंने moving average l Le 008 Làई 20 period की और यह closing price पर लगाई है और इसको मैंने इसकी styling भी में change कर देता हूँ, इसका color में यहाँ पर black कर देता हूँ और इसको यहाँ जादा dark कर देता हूँ रोक कर देता हूँ तो आप देख पाएंगे कि मेग जब भी downtrend आता है तो आपका आपकी जो moving average है वो बहुत देरी लगाती है मतलब यह है कि वो आपको signal देने में काफी जादा time लगा रही है लेकिन जो आपका मेगिनले है वो आपको जल्दी signal देता है और ऐसे ही आप देख पाएंगे कि उपर की तरफ भी मेगिनले ज्यादा जल्दी react करता है और moving average कम देरी से react करती है तो यह आपका यह आपका जो moving average वाली problem है यह आपका indicator आपकी यहां पर solve कर देता है इसके उपर दोस्तों बहुत सारी strategies है आप चाहें तो इसको किसी भी indicator oscillator के साथ combine कर सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगता हो तो यहां पर आप इसको RSI ले ले लिजिए, MACD ले ले जिए या फिर stochastic ले ले लिजिए मैं यहां पर देखे moving average हटा देता हूं और आपको एक sample के तौर पे MACD के साथ इसको combine करके दिखा देता हूं तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो MACD के according अगर आप देखेंगे तो यहां पर देखेंगे जब भी MACD के आपको signals पिक करने होते ह इहां पर जब negative territory में cross over आता है आप देखेंगे कि negative territory में cross over आता है तो यह जब भी तक्रश होवर पिक करना है सिंपल होता हि कि जबी प्राइस तो Clayton cochuss को क्रॉस करके Macagn Iya dynamic को cross करके ऊपर की तरफ जाता है तो आपका uptrend स्टार्ट हो जाता है और यहां पे जब भी यह touchdown करता है और यहां crossover आता है तो आप यह signal pick कर सकते हैं और जब भी downtrend आता है तो आपको जेखे पॉजिटिव territory में देखे मैं एक बार इसको clear कर देता हूँ और जब भी downtrend आता है अगर आप देखेंगे downtrend में अगर आपने signals pick करने है तो downtrend में देखे यहां पे downtrend में signal pick करने है तो simple देखे दो चीजों को हमने combine करना है हमने सिर्फ MACD के signals pick नहीं करने हैं तो यहां पे आप देखेंगे कि यह वाला signal आया और देखेंगे इसको मैं थोड़ा सा color इसका वो कर देता हूँ देखेंगे यहां पे यह वाला signal जो आता है और आपका यहां से देखेंगे यह crossover आया यह pick कर सकते हैं और इस पूरे trend को यहां तक राइड कर सकते हैं और जब वापिस यह cross करके महिनले को ऊपर की तरफ जाता है तो आप यहां से exit हो सकते हैं यह basic basic strategy है आप इसको MACD नहीं तो आप जो भी indicator या oscillator यूस करते हो आप उसके साथ यहां पे combine करके इसको देख सकते हैं और इसको apply कर सकते हैं तो directly दोस्तों यहां पे हम आपके लिए streak पर चलेंगे और streak पर इस एक basic strategy बनाएंगे और streak पर उसका back test करके देखेंगे कुछ stocks पे और देखेंगे कि यह ली strategy बेसिक तो और पर डेली चार्ट पर कैसा परफॉर्म करती है तो दोस्तों अगर आप स्ट्रीक में को यूज करना चाहते हैं तो आपके बस जिरोधा काउंट होना चाहिए और आजकल इसमें दोस्तों आप काफी सारे ब्रोकर्स और आ गए हैं ब्रोकर्स के लिस्ट आपको डारेक्ली जहां लॉगिन कर रहे होंगे वहां पर मिल जाएगी और यहां पर अगर आपके पास जिरोधा काउंट नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक पेस्ट कर दिया है आप उस लिंक पे क्लिक करके अपना जाज फैनेंस और कुछ जो निफ्टी के स्टॉक्स है पॉपुलर स्टॉक्स उनी पर यह स्ट्रेजी हम बैक्टेस्ट करेंगे यहां पर मैंने किया SBI और मैं यहां पर करूंगा HDFC लाइफ जो की लाइफ इंशुरेंस का बहुत अच्छा स्टॉक है उसके बाद हम कुछ कि मेरा फैनास के स्टॉक्स लेंगे जैसे लिए जो बे लिए गूट कर दो कि यह स्टॉक्स है जिनमें लिक्विडिटी बहुत जादा होती है तो श्कोई भी स्ट्रेजी आप टेस्ट करते हैं तो इसके लिए आपके पास वॉलियूम्स और लिक्विडिटी होना बहुत ले लिया और काफी सारे यहां पे stocks जो है मैंने ले लिये तो यहां पे आप और stocks भी ले सकते हैं चोटे-चोटे stocks भी ले सकते हैं जैसे Gale हो गया, O NGC हो गया यह भी जो है Nifty के काफी अच्छे stocks हैं आप यहां पे कोई भी stocks ले सकते हैं और अपनी basket भी बना सकते हैं तो यहां पे दोख्तों आपको switch to advance करना पड़ेगा, जब आप switch to advance कर देंगे तो आपके पास advanced level के जो indicators वो available हो जाएंगे यहां पे आपको time frame select करना पड़ेगा, time frame हम daily chart select करेंगे, कि जो daily chart है उस पे ही हमारी strategy जो है back test हो, यहां पे quantity आप कुछ भी रख सकते हैं देखे 5 मैंने quantity specify कर दी है और simple simple rule पे हम काम करेंगे जैसा कि हम देंगे कि closing price जो मेरा closing price है वो मेरा crosses above हो जाए किस से दोस्तों यहां पे देंगे मैं गिनले मैं गिनले dynamic दोस्तों यह बहुत beautiful indicator है और यह आपका जो moving average क्या जो सरदर्दी है कि कौन सी moving average यूज करनी है यह सारा काम यह simplify कर देता है आपके लिए आप देख पा रहे होंगे कि कैसे जो है आप यहां पे लगाएंगे आपको खुद समझ में नहीं आएगा कि यह stock जो है यह किस moving average पे आपका काम कर रहा है यह index जो है यह किस moving average पे काम कर रहा है इस समय कि market condition के according लिए लेकिन यह indicator यह सारा काम simplify करता है और आपको अपने market condition के according अपने आपको डाल लेता है तो यहां पे दोस्तों directly आप देखेंगे closing closing price जब cross above MDI जो आपका MDI से कर दोस्तों यहां पे लोग चले जाएंगे जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहां जैसे यह वाला point है यहां पे हम long चले जाएंगे और वापस जब यह close करके नीचे की तरफ आता है तो हम यहां पे short चले जाएंगे दोस्तों तो यहां पे streak पे यही मैंने लिखी है कि closing price cross करके MDI को यानि dynamic को cross करके ऊपर जाता है तो हमारी buy की condition है और exit दोस्तों हम यह stop loss और target पे नहीं करेंगे कुछ भी random values दे देंगे जो की meet नहीं होती है intraday में 80% कोई भी 80% का हम stop loss target specify कर देंगे और यहां पे एक exit condition हम देंगे जिसमें की हम देंगे कि closing price है जो मेरा closing price है दोस्तों वो जो है cross करके below आजाए जैसा कि मैंने अभी आपको चार्ट पे दिखाया crosses below हो जाए किससे यह होगा मैं गिनले dynamic indicator से default setting इसकी 14 ही रहने देंगे इससे छेडशाड अभी नहीं करेंगे आप चाहे तो और research कर सकते हैं कि कौन सी setting जादा अच्छी हो सकती है और यहां पे दोस्तों यह advanced settings होती है जिसमें कि आपको start date stop date देनी पड़ती है start time stop time देना पड़ता है और यहां candle stick पे चलेगा और यह CNC normal पे और इसका जो है हम नाम देंगे macginlay dynamic strategy macmcgd strategy हमने इसका नाम दे दिया है और मैंने क्लिक किया है दोस्तो save and backtest पे जब भी save and backtest पे करूँ मैंने क्लिक किया तो यह मेरे पास results दे देगा यह backtested results दिखा रहा है आपको 7 March 2020 से लेके 6 March 2021 यह नि एक साल के backtested results है और इसमें आप देख पा रहे होंगे Bajaj Finance में आपको 11 signal मिले है SBI में 6 signals मिलें यह आपको बता रहा है कितने signal मिलें यह आपको दिखा रहा है backtested profit and loss Bajaj Finance में आप देखेंगे तो 30% का profit हुआ एक साल में SBI में देखेंगे तो 87% यहां पर ब्रोक्रेज अजस्ट करें तो आपको यह नो प्रॉफिट नो लॉस में ही जाएगा तो यहां पर दोस्तों आप यहां इसका डीटेल भी देख सकते हैं कि कब आपको यह signal मिला और यह transaction detail पर क्लिक करेंगे तो यह कब आपको यह signal मिला और यह आपको verify कर देगा आप चाहें तो दोस्तों और जादा इससे play around कर सकते हैं जिसमें कि आप इस strategies में कुछ और changes कर सकते हैं कि आप और जादा इसको optimize करने के लिए दोस्तों यह मैंने एक बहुत basic strategy आपको बना के दिखाई है कि कैसे आप Fish. seine timeline कर सकते हैं आप्याद इसको डिपलॉya कर सकते हैं अगर आपको यह strategy सही लगती है तो आप यह pren, quantity All change कर सकते हैं जिस बी इस टॉक यह strategy थोड़ा कम काम कर रही है कं profit जे रही है उसको आप यहाँ पर quantity रेडियूस कर सकते हैं या फिर इसको यहाँ प Erlement कर सकते strategy cycle define कर सकते हैं और यहां पर आप order type दे सकते हैं तो आपके पस last में आपके बस दो option होते हैं या तो आप paper trading mode में डाल दीजिए या फिर take live में डाल दीजिए और take live में जब आप click कर देते हैं तो आपकी strategy यहां पर waiting state में चली जाती है और जब भी यह buy की condition हमारी meet होगी trigger आएग तो आप आपको जो streak kiwi4 app अपने mobile में डाउनलोड रखनी है और google play से आप डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पर आपके पास जो है notification आजाता है जिसको आपको click ok करना पड़ता है और वापस जब exit होगा तो आपके पस notification आजाएगा आपको वो भी फिर ok करना पड़ेगा तो ऐ तो आपके दोस्तों हमने इस वीडियो में डिसकस किया एक बहुत ही बहुत ही बहतुरीन जो है इंडिकेटर मैं गिंले डैनमेक यह आपका जो है बहुत सारा काम असान कर देता है जैसा कि मैंने बताया जो मुविंग एवरेज की सरदर्दी है वो सारी खतम कर देता है और क अब किस मार्केट कंडिशन पर कौन सी मुविंग एवरेज काम करेगी यह बहुत बड़ी डिबेट रहती है तो इस डिबेट को सारी चीजें यह हल करके आपको बैक टेस्ट करके हमने दिखाया दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेर जरूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बैल आइकन को प्रेस कीजिएगा थैंक यू दोस्तों